नब्बे की दिहाई की मशहूर अदाकारा juhi chawla के पास bollywood की सबसे मालदार अदाकारा होने का एजाज है, लेकिन उनकी दौलत के पीछे छुपा क्या राज है? नब्बे की दिहाई में शाहरुख खान के साथ उनकी केमिस्ट्री खूब मकबूल हुई थी। juhi chawla का शुमार उन अदाकाराओं में होता है जिन्होंने फिल्मों में अपनी हद को कभी पार नहीं किया। यही वजह है कि उनकी फिल्मों को फैमिली मूवी समझकर देखा जाता था। शाहरुख खान के अलावा आमिर खान के साथ भी उनकी जोड़ी को खूब पसंद किया गया था। यस बॉस फिल्म के गाने मैं कोई ऐसा गीत गाऊं आज भी सुनने से ज्यादा देखने में ज्यादा लुत्फअंदोज है, क्योंकि इस फिल्मी गीत में शाहरुख खान और juhi chawla ने अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस पेश की थी। साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज होने वाले फिल्म डर में शाहरुख खान को एक नफ्सियाती किरदार में दिखाया गया था, क्योंकि वो juhi chawla पर बुरी तरह मर मिटते हैं। फिल्म का गाना तू है मेरी किरण आज भी समातों में रस घोलता है। शाहरुख खान और juhi chawla की केमिस्ट्री को यहाँ बताने का मकसद ये है कि दोनों अदाकारों ने बाद में रेड चिलीज प्रोडक्शन हाउस बनाया और यहाँ भी बतौर बिजनेस पार्टनर उनकी खूब जमी। इसके अलावा दोनों स्टार्स आईपीएल की टीम कोलकाता नाइट राइडर्स के भी शरीक मालिक हैं। अगरचे juhi chawla अब कई अरसे से फिल्मों से दूर हैं, लेकिन इसके बावजूद वो इस वक्त चार हजार छह सौ करोड़ रुपए की मालकिन बनकर bollywood की सबसे अमीर तरीन अदाकारा बन चुकी हैं। उन्होंने दौलत के मामले में ऐश्वर्या राय और priyanka chopra को भी पीछे छोड़ दिया है। अगर फिल्मी अदाकारों की दौलत के बारे में बात की जाए तो aishwariya rai बच्चन का दूसरा नंबर है, जो आठ सौ पचास करोड़ रुपए की मालियत रखती हैं। priyanka chopra छह सौ पचास करोड़ रुपए की मालिक होने के बाद तीसरे नंबर पर हैं, जबकि अदाकारा दीपिका पादुकोण और alia bhatt इस फहरिस्त में चौथे और पांचवें नंबर पर मौजूद हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में पैदा होने वाली juhi chawla की इस हजार करोड़ दौलत का निसार सिर्फ उनकी शाहरुख खान के साथ पार्टनरशिप पर नहीं है, बल्कि इसका बड़ा सबब jeh mehta भी हैं, जिनसे उनकी शादी साल उन्नीस सौ पचानवे में हुई। jeh mehta एक कामयाब बिजनेसमैन के तौर पर जाने जाते हैं, जिनकी मेहता इंडस्ट्रीज की न सिर्फ इंडिया बल्कि बैरून इंडिया भी काफी कारोबार हैं। अदाकारा juhi chawla अपने करियर के दौरान दो फिल्म फेयर अवार्ड्स भी जीत चुकी हैं, जिनमें हम हैं राही प्यार के लिए उनको फिल्म फेयर बेस्ट एक्ट्रेस से नवाजा गया।